नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? देखिए, अप्रैल का महीना चल रहा है और आप में से कुछ बच्चे आठवीं कक्षा पास कर चुके हैं और नौवीं में एडमिशन लेने के बारे में सोच रहे हैं और आप में से ही कुछ बच्चे नौवीं कक्षा भी पास कर चुके हैं और दसवीं में एडमिशन लेने के बारे में सोच रहे हैं। तो यह वीडियो एकदम आप ही के लिए है। आपको इस वीडियो में सारा कन्फ्यूज़न दूर कर दिया जाएगा कि आपको नाइन्थ में कैसे एडमिशन लेना है, कितना फ़ी लगेगा, ठीक है। तो आपको देख सकते हैं, आपके लिए मैंने पूरा चार्ट बना दिया है फ़ी का। कुल मिलाकर बारह तरह के फ़ी आपको देने पड़ते हैं नौवीं कक्षा में, ठीक है। कुछ विद्यालय जो हैं वो अलग अलग करके पैसे लेते हैं और कुछ विद्यालय नौवीं कक्षा में एडमिशन लेते समय यह टोटल पैसा एक ही बार में ले लेते हैं, ठीक। आप देख सकते हैं, प्रवेश शुल्क नौवीं कक्षा में पचास रुपया है, विकास शुल्क अस्सी रुपया है, स्थानांतरण शुल्क दस रुपया, प्रयोगशाला शुल्क दस रुपया, क्रीड़ा शुल्क बीस रुपया, मनोरंजन शुल्क बीस रुपया, निर्धन छात्र कोष दस रुपया, विद्युत शुल्क बीस रुपया, विद्यालय रख रखाव शुल्क पचास रुपया, परिचय पत्र का बीस रुपया और बालचर का दस रुपया। और देखिए लास्ट वाला जो ये परीक्षा शुल्क है, यह इसका चालीस रुपया ही फ़ी है, लेकिन चूँकि यह एक वर्ष में तीन बार आयोजित किया जाता है, ठीक है, तो चालीस तिहाई एक सौ बीस, तो परीक्षा शुल्क कितना हो गया एक सौ बीस। जब आप इस पूरे को जोड़ेंगे तो नौवीं कक्षा में कुल शुल्क आपको हो जाएगा चार सौ बीस रुपया, ठीक है। कुछ स्कूल वाले क्या करते हैं, ये सिर्फ आपको अभी एडमिशन फ़ी ही लेंगे और ये सब बाद में ले लेंगे, ठीक। कुछ स्कूल वाले क्या करते हैं, इन सभी को एक साथ ही ले लेते हैं, ठीक है, ताकि उनका लेखा जोखा का टेंशन दूर रहे। एक ही बार में अगर लेंगे तो चार सौ बीस रुपया होगा, ठीक। तो कहने का मतलब है कि नौवीं कक्षा में आपको कुल मिलाकर चार सौ बीस रुपया देना होगा अगर आप नौवीं कक्षा में एडमिशन लेने जाएंगे तो, ठीक है। फ़ी का कन्फ्यूजन दूर है। देखिए एक बात और बताना चाहेंगे, अगर आप एस सी एस टी के छात्र हैं, ठीक है, एस सी एस टी का मतलब होता है अनुसूचित जाति या जनजाति के छात्र हैं, ठीक है, तो आपको यह जो विकास शुल्क है यह नहीं लगेगा, ठीक है, एस सी एस टी को यह नहीं लगता है, ठीक। तो 420 में से आपको 80 रुपया यह घट जाएगा। तो जो एस सी एस टी के छात्र हैं या अनुसूचित जाति जनजाति के जो छात्र हैं, ठीक है, जो दलित हैं, महादलित हैं, उनको कितना लगेगा तीन सौ चालीस रुपया, ठीक। जनरल का शुल्क कितना है 420 और एस सी एस टी का है तीन सौ चालीस रुपया। आशा आपको समझ में आ गया होगा कितना शुल्क है, ठीक। अच्छा, अब अगर आप नाइन्थ क्लास से टेंथ क्लास में जाने वाले हैं तो टेंथ क्लास में आपको कितना फ़ी लगेगा यह भी आप जान लीजिए, ठीक। तो देखिए टेंथ क्लास में नाइन्थ में जितना फ़ी लगता है उतना ही फ़ी आपको टेंथ क्लास में भी देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक सिर्फ प्रवेश शुल्क नहीं लगेगा टेंथ क्लास में, ठीक है। यह जो प्रवेश शुल्क है यह नहीं लगेगा, बाकी सारा टोटल सेम है, ठीक है। टोटल क्या है, सेम टू सेम है। यानी टेंथ में एडमिशन लेने के लिए कुल मिलाकर आपको देना पड़ेगा, देखिए 420 में से यह एडमिशन शुल्क नाइन्थ का पचास रुपया घट जाएगा, तो यह हो जाएगा आपको तीन सौ सत्तर रुपया। ठीक है, यह टेंथ क्लास का फ़ी है। ठीक, अच्छा अगर आप एस सी एस टी के छात्र हैं, ठीक है, टेंथ क्लास में अगर आप एस सी एस टी के छात्र हैं यानी अनुसूचित जाति जनजाति के छात्र हैं, तो फिर से आपको यह अस्सी रुपया घट जाएगा। अब आपको देना पड़ेगा मात्र दो सौ नब्बे रुपया। ठीक, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, जनरल कोटि के हैं, तो आपको तीन सौ सत्तर रुपया देना पड़ेगा दसवीं क्लास में नामांकन के लिए। और अगर आप एस सी एस टी अनुसूचित जाति जनजाति से हैं, दलित हैं, महादलित हैं, तो आपको दो सौ नब्बे रुपया ही देना पड़ेगा मात्र दसवीं कक्षा में। और नौवीं कक्षा में कितना देना पड़ेगा आपको, तो चार सौ बीस रुपया, और अगर आप दलित हैं तो तीन सौ चालीस रुपया। ठीक है, फी का कन्फ्यूजन खत्म है। तो आइए एक बार फिर से हम देख लेते हैं, नौवीं कक्षा में आपको कुल शुल्क कितना देना है, चार सौ बीस रुपया, और अगर आप अनुसूचित जाति जनजाति से हैं तो आपको तीन सौ चालीस रुपया ही देना है। विकास कोष का जो अस्सी रुपया है वह घट जाता है। दसवीं कक्षा में कुल शुल्क आपको देना है तीन सौ सत्तर रुपया। ठीक है, जो नौवां का है वही दसवां का ही, दसवां का भी है, सिर्फ प्रवेश शुल्क इसमें नहीं लगता है। ठीक है, और अगर आप एस सी एस टी हैं तो फिर से आपको इसमें भी विकास शुल्क घट जाएगा अस्सी रुपया, तो यह हो जाएगा आपको दो सौ नब्बे रुपया। यानी दलित महादलित जो बच्चे हैं या अनुसूचित अनुसूचित जाति के जो बच्चे हैं उनको कितना देना है, मात्र दो सौ नब्बे रुपया। ठीक, अब देखिए अगर आप आठवीं से नौवीं कक्षा में एडमिशन ले रहे हैं तो आपके पास यह तीन तरह का समस्या हो सकता है। ठीक है, इस तीनों समस्या को हम लिख दिए हैं। पहला समस्या है आपको अपने विद्यालय में ही नाइन्थ में नामांकन लेना है। ठीक, आपका विद्यालय दसवीं तक का है, ठीक, आपको अपने ही विद्यालय में नामांकन ले लेना है। ठीक, दूसरा आपके साथ यह हो सकता है कि आपका जो विद्यालय है वह आठवीं कक्षा तक ही है, आपको नौवीं कक्षा में किसी दूसरे विद्यालय में नामांकन लेना है। ठीक, अच्छा तीसरा समस्या यह हो सकता है कि आप किसी सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ते हैं, आप प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं और अब आपको क्या करना है कि सरकारी विद्यालय में नौवीं कक्षा में नामांकन लेना है, तो आप क्या करेंगे। ठीक, तो देखिए हम तीनों का हल आपको बताते हैं। आपको अपने विद्यालय में ही नाइन्थ में नामांकन लेना है तो आपको करना लगेगा क्या, सिर्फ यह जो फी अभी बताए हैं, ठीक है, चार सौ बीस या तीन सौ चालीस, अगर आप एस सी एस टी हैं तो तीन सौ चालीस, नहीं तो चार सौ बीस फी, ठीक है, प्लस फी के साथ आपको देना पड़ेगा आधार का फोटोकॉपी, ठीक है, और प्लस खाता का फोटोकॉपी, ठीक है। तो अगर आपको अपने ही विद्यालय में नाइन्थ क्लास में एडमिशन लेना है तो क्या लगेगा, फी, ठीक, जो बता दिए हैं आपको, आधार का जीरोक्स कॉपी और खाता का जीरोक्स कॉपी आप देंगे, आपका नामांकन हो जाएगा एकदम आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, आप अभी भी नामांकन करवा सकते हैं। दूसरा समस्या आपके पास यह हो सकता है कि आपका स्कूल आठवीं तक का ही है, आपको नौवीं कक्षा में किसी दूसरे स्कूल में नामांकन लेना है, ठीक, तो आपको इसमें लगेगा टीसी, ठीक है, टीसी का मतलब होता है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट यानी स्थानांतरण प्रमाण पत्र, ठीक है। यह आप जिस स्कूल से आठवीं कक्षा में पास करेंगे वह स्कूल वाला आपको यह सर्टिफिकेट देगा, ठीक है। इसको लेके जाना है, प्लस फी, जितना बता दिए हैं वह लेके जाना है, प्लस आधार का फ़ोटोकॉपी, ठीक है, और खाता का फ़ोटोकॉपी, ठीक। आप इतना देंगे आपका स्कूल में नामांकन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप जिस स्कूल में नामांकन करवाना चाहते हैं वहाँ आपका नामांकन हो जाएगा, बशर्ते यह तीनों आपका कंप्लीट रहना चाहिए, ठीक। अच्छा, तीसरा समस्या आपके साथ यह हो सकता है कि आप किसी प्राइवेट स्कूल में, किसी सरकारी स्कूल में नहीं है, आप कहीं प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, अब आपको किसी सरकारी स्कूल में नाइन्थ में नामांकन लेना है, ठीक। तो देखिए यह तीनों तो आपको लगेगा ही, ठीक है। क्या क्या, फी प्लस आधार प्लस खाता, यह तो तीनों आपको लगेगा ही। इसके अलावा आपको इस टीसी का कहीं से जुगाड़ लगाना पड़ेगा, ठीक है। बिना टीसी का आपका एडमिशन नहीं होगा। हो सकता है आप किसी सरकारी स्कूल में नाम लिखवाए होइएगा, वहाँ आपका नाम होगा तो आप वहाँ से ले सकते हैं टीसी, आप वहाँ के टीचर से आप बात कर सकते हैं, या आप जिस स्कूल में आप नाम लिखवा रहे हैं वहाँ के टीचर से आप बात कर सकते हैं, ठीक है। आपका हो सकता है कोई जुगाड़ आपका लग जाए, लेकिन आपको अपने शिक्षक से बात करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, यह दोनों जो कैटेगरी है, आप अपने विद्यालय में नाइन्थ में नामांकन लेना चाह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फी दीजिए, आधार कार्ड दीजिए और खाता दीजिए, आपका एडमिशन हो गया, हो जाएगा। आप किसी दूसरे विद्यालय से आ रहे हैं और नौवीं कक्षा में दूसरे विद्यालय में जा रहे हैं तो आपको टीसी ले आना पड़ेगा उस जिस विद्यालय से आप पास होकर आ रहे हैं, ठीक, और फी और आधार और खाता, ठीक है। एकदम आसान है, आपका एडमिशन से संबंधित सारा कन्फ्यूजन दूर हो गया मेरे समझ से। तो आप बिना देर किए हुए अपने जहां आपको एडमिशन लेना है आप जाएं, एडमिशन ले, ठीक है, और पढ़ाई अपना जारी रखें। देखिए यह जो टेंथ क्लास में अगर आप नामांकन लेना चाहते हैं तो टेंथ क्लास में आप जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं नाइन्थ में, उसी स्कूल में आपको टेंथ में भी नामांकन लेना है। तो इस टेंथ क्लास में नामांकन, नामांकन लेने के लिए आपको किसी भी चीज़ का ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ फी जितना लगेगा उतना फ़ी आप क्या करें, दे अपने विद्यालय में, आपका नामांकन टेंथ में हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। लेकिन नाइन्थ में नामांकन के लिए आपको बताया ही है सब चीज़, ठीक है। अब बात करते हैं यह जो फ़ी है, यह फ़ी हम अपना से तो बनाए नहीं है, ठीक है, इतना सारा जो फ़ी लगता है तो देखिए बिहार सरकार शिक्षा विभाग का एक फ़ी से संबंधित लेटर है, ठीक, उसी लेटर के अनुसार बिहार के सभी विद्यालयों को इसी हिसाब से फ़ी लेना है, ठीक। अगर इस फ़ी के अलावा अगर एक्स्ट्रा आपसे मांगा जाता है तो आप विद्यालय से पूछें कि किस चीज़ का पैसा आप ले रहे हैं, ठीक है। वैसे बिहार सरकार के द्वारा निर्धारित शुल्क यही है, ठीक। तो यह तो बात था आपके नामांकन से संबंधित। आप स्कूल में एडमिशन करवाएं और पढ़ाई के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें और वीडियो देखते रहें, पढ़-, पढ़ाई करते रहें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ये सब करना नहीं भूलें, ठीक है। Thank you.